नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है ककरन और स्वागत है एज़वीजी आनि आटोमोबील ग्यान भाई कगन की आज किस वीडियो में आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं थ्रोटल बॉडी क्लीनिंग स्कैम के बारे में अभी ये स्कैम नाम बड़ा हो गया है नीरव मोदी जी ने जब से गया तब से बाकी ये छोटे मोटे स्कैम भी होते हैं आपको कैसे सर्विस सेंटर वाले हर बार जो है आट सो से लेके पंद्रा सो रुपे का चूना लगा देते हैं throttle body cleaning के नाम पर सबसे पहली चीज समझ लेते हैं कि throttle body cleaning होती कया है हर कार में जहां पर air जो intake होता है उससे पहले एक throttle body लगी होती है जो कि जितनी भी air filter से आ रियो होती है उसको control करती है यानि कि un聲 को कब कि इस rpm पर कितनी air के requirement होती है वहाँ पे एक knob होता है वो खुल के उतनी air जो है intake में आने देता है ये एक throttle body होती है जितनी ज़्यादा throttle करोगे उतना wide वो open होगा उतनी हवा जो है अंदर आ सकती है ये process होता है अभी क्या होता है throttle body जो है वहाँ पे car बुजब जाता है over the time ठीक है तो carbon deposit जो होते है उसके कारण उसको clean करना पड़ता है वरना क्या हो जाता है आपकी गाड़ी जब भी idle होती है यानि कि चालू कि मानलो आप signal पे खड़े हो कहीं पे रुके हुए हो उस वक्त क्या होता है गाड़ी के rpm fluctuate करते हैं बहुत जादा और बहुत जादा fluctuate करने के बाद कभी कभी गाड़ी बंद भी हो जाती है क्यों क्योंकि throttle body जो ओपन नहीं होती है और ओपन नहीं होती है उस वक्त उसमें car deposit के कारण proper gas आ नहीं पाती है proper जितना हलका सा जो opening होती है उसमें से proper air आ नहीं पाती है throttle body में तो इस situation में आपको throttle body जो है वो साफ करनी पड़ती है कई manufacturers कहते हैं कि throttle body जो है एक लाग किलोमेटर पे साफ करनी होती है कई manufacturers कहते हैं कि 30-40,000 km के बाद में उसको एक बाद हलका सा clean कर दो कई manufacturers कहते हैं कि उसे छेड़ना ही नहीं है जब काम करना पूरा बंद कर जाए या गाड़ी बंद होने लग जाए तब जाके उसे छेड़ो तो अलग-अलग manufacturer अलग-अलग तरीके था throttle body के बारे में कहते हैं एक service जब भी आप authorized service कराने जाओगे उसमें throttle body cleaning के लगबग 600-700, 600 तो अब मेरे खाते कहीं नहीं होगा 700 से लेके आप से ले लिया जाते हैं लग-बग 1400-1500 रुपे कई ऐसे manufacturer से जो करते हैं और लग-बग हर service center पे ये एक kind of scam चल रहा है कि वो throttle body करवाते हैं आप से service पे गए throttle body साफ करनी पड़ेगी आपकी जबकि आपकी गाड़ी को आप में कभी भी problem face ही नहीं की होगी कि start करने वकि आइडल में problem आ रही है तो जब तक problem ना आया तो वैसे भी साफ ना करो और अगर problem आने लगे या आपको साफ करनी है आपको चाहिए कि बई मेरे को throttle body साफ करनी है वहां से आप उसमें एक throttle body से पहले एक nut होता है वो आपको खोलना होगा बहुत इजी होता है इसे खोलना आप उसे खोलिए और उसे कर दीजिए side में side में करने के बाद में आपको क्या करना हो एक throttle body cleaner होता है throttle body cleaner से आपको साफ करना होता है ये cleaner आपको online या कहीं भी shop पे लगबग 200, 300, 400 रुपे में मिल जाएगा और इसको आप 3-4 बार इस्तेमाल कर सकते हो मतलब बहुत अच्छे से उसे use करो तो भी वो 3 बार तो चल ही जाता है तो 3 बार चल जाता है, 300 रुपे का आता है या ऐसे कोई parts ना हो जो गाड़ी सक करके अंदर ले जाए, मतलब उसके engine के अंदर चल जाए, वोस चीज का आपको ध्यान रखना है तो आसपास कोई मिट्टी, पत्ते और ना उड़ रहे हो जादा और उस वक गाड़ी को स्टार्ट कीजिए स्टार्ट करने के बाद में आप जो है, वहाँ पे throttle body cleaner जो है, spray कीजिए अच्छे से जितना कर सकते हो, इससे क्या होगा, अंदर की तरफ कार्ब जमा होता है, वो वाला कार्ब जो है, आप पूरा हट जाएगा और exhaust के तरू बाहर निकल जाएगा, बहुत easy process है, कुछ नहीं करना है, आपको लगता है कि आप नहीं कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अपना throttle body cleaner लीजिए, किसी mechanic के पास चल जाएए, पचास सो रुपे में वो कर देगा, ठीक है, तो मतलब जो चीज आपके पास पचास रुपे में हो सकती है, जो चीज हर बार 150 रुपे में पूरी हो सकती है, उसके लिए हर बार 300-400 रुपे एक्स्ट्रा या फिर total cool मिलाके, बतलब 1300-1500 रुपे जो ले लेते हैं, कुछ कमरी, इतना क्यों देना, ये चीज ज़रूरी भी नहीं है, कि हर 10,000 किलोमेटर बाद की ये चीज ज़रूरी होती है, ये throttle body cleaning ज़रूरी नहीं है, इस पर पैसा करच करना बंद करूँ, मैंने अपनी recent service जो है, वो 1400 रुपे में करवाई थी, मैंने उसमें throttle body cleaning नहीं करवाई, 1400 रुपे की हुई हूई इस service में, मतब कई लोगों ने मुला, यार 1200 रुप गा तो oil ही 14 रुपे में service कैसे होगा ये i20 की, तो हो जाती है, ये फालतोवी चीज़े avoid आप कर सकते हो throttle body cleaning जैसी, तो बस उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए होगी, पसंद आए होगा, आपको ये topic throttle body वाला पसंद आए, दूसरों like, share, subscribe कर दीजिए, मैं आपके लिए पहने ही, seed belt पहने ही, शुरुक्षी चलिए, धन्यवाद